स्वागत है आप सभी का मोटिवेशनल कहानियों में आज की कहानी का शीर्षक है गुनात्मक बड़ोतरी, मल्टिपल ग्रो कई साल पुरानी बात है, दो दोस्त हुआ करते थे, बहुत ही पक्पे दोस्त, एक साथ खाना, पढ़ना और घूमना फिरना, सभी कारेवेश साथ साथ करते थे, दोनों में कभी कोई अनबन नहीं हुई, लेकिन एक दिन दोनों में बहुत बड़ा जगड़ा हो गया, और उन्हें लहुलुहान हालत में पंचायत के पास लाया गया, आश्यरे की बात थी कि दोनों खास दोस्त लहुलुहान हालत में तो दोनों चुप फिर सकती से यह सवाल वापस पूछा और कहा कि मारपीट करते समय सरम नहीं आई और अब बताने में क्यों आ रही है पहले दोस्त ने बड़े सरमाते वे बात चालू की कि हम दोनों पेड के नीचे बैठे बाते कर रहे थे कि हम कब तक माबाप के पैसे पर पलेंगे हमें कुछ काम करना चाहिए और स्कूल, फीस और जेब खर्च निकालना चाहिए सभी ने सोचा यह तो बहुत अच्छी बात है इसमें लड़ाई की क्या बात है पंचो ने पूछा इसमें जगडे की बात कहां से आ गई तव है बोला कि यह बात मेरे मित्र को भी समझा गई तो मैंने कहा कि मैं दो बहस पालूँगा दो तिन घंटे का काम है उनका दूद मैं बेचूँगा दूसरा दोस्त बोला कि मैं एक छोटा सा खेट खरीदूँगा दो तिन घंटे की मैनत में जो उग जाएगा उससे मैं अपना खर्च निकाल लूँगा यह बात सुनते ही पहले दोस्त के मुझे निकल गया कि यह तो बहुत अच्छी बात है मुझे भैसों को चराने ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा और मैं उन्हें तुमारे खेत में ही ले आऊंगा इतना सुनते ही दूसरा दोस्त कड़क आवाज में उसका विरोध करता है और उसे धंगाने लगता है और कहने लगा कि अगर तुमारी भैस मेरे खेत में आई तो मैं उनकी टांगे तोड़ दूँगा बस फिर क्या था दूसरा दोस्त भी ताव में आ गया उसने कहा मेरी भैसों को हाद भी लगाया तो मैं तुमारा सर फूर दूँगा फिर क्या था दोनों ने अपने आपाख हो दिया और मार्केट पर उतर आए और ये हाल कर लिया दोस्तों कोई भी नकारात्मक विचार हमारे मन में multiple grow करता है जबकि सकारात्मक विचार नहीं आपको अगर कोई negative thoughts आ रहे हैं तो वे बढ़ते चले जाएंगे जबकि उनका कोई अस्तित्व नहीं है आप चाह कर भी उन्हें नहीं रोक पाते जबकि positive thoughts बहुत कम बढ़ते हैं और रुख जाते हैं इसलिए negative thoughts पर ध्यान देना बंद करके positive thoughts की तरफ ध्यान दे जिस चीज पर हम ज़्यादा ध्यान देते हैं वे बढ़ती है जब भी negative thoughts आये उन पर ध्यान ना दे नहीं तो वो बढ़ चड़ कर जो नहीं है उन्हें भी दिखाने लग जाएगा बाहर के तमाम जमेलो जगडों के लिए स्वयम मनुष्य का मन जवाबदार है यह सबी दूसरों के सोभाव वे फितरत से कहीं अधिक हमारे स्वयम के मन पर निर्भर करता है धन्यवाद